We are bear market apps, Phoenix on our side, we riding dust.
Hey guys welcome to my youtube channel और आज के वीडियो में बात करने वाले हैं OP के फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर। सो Optimism ने बनाई है optimistic roll up based tech. उस टेक को यूज़ करके उन्होंने एल टू लॉन्च किया है और Optimism का जो एल टू है वो सेकंड लार्जेस्ट एल टू कह सकते हो आर्बिट्रम के बाद। अच्छा ट्रैक्शन मिला है और OP जो है उसका गवर्नेंस टोकन है। गवर्नेंस टोकन मतलब जो Optimism का डाओ है उसको गवर्न करता है। Optimism के डाओ के अंदर जो भी डिसीजन होते हैं, जो टोकन होल्डर होते हैं वो उसको डिसाइड करते हैं। वोटिंग प्रोसेस होता है, कोई भी डिसीजन हो, चाहे प्रोजेक्ट वाइज हो या कि किसी को सपोर्ट करना हो, किसी को ग्रांट प्रोवाइड करना हो, तो इस इसे वेरी एक्टिव डाओ, काफ़ी चीज़ें वहाँ पे होती है। सो Optimism Network की बात करते हैं तो Optimism Network ने ऑप्टिमिस्टिक रोल अप यूज़ करके अपना खुद का एल टू तो लॉन्च किया ही है और जो टेक बनाई है उसको भी ओपन सोर्स कर लिया है। So once you make the tech, उसके बाद एस डी के बनाना ईजी हो जाता है। सो उन्होंने उसका एस डी के बनाया और बाकी किसी और को भी एल टू चेन लॉन्च करनी है तो वो उनके टेक यूज़ करके लॉन्च कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं OP Stack. ठीक है, तो Optimism का एक तो खुद का चेन है OP एल टू और एक उन्होंने टेक स्टेक लॉन्च किया है OP Stack. उस OP Stack को यूज़ करके जिसको भी एल टू लॉन्च करना है वो एल टू लॉन्च कर सकता है। और OP जो हो गया उसका गवर्नेंस टोकन है। अभी बात करते हैं की मैट्रिक्स की, तो की मैट्रिक्स अभी OP की प्राइस वगैरह 1.4 डॉलर के आसपास चल रही है। OP का जो मार्केट कैप है वो 1 बिलियन डॉलर के आसपास है। F T V six billion dollar के आसपास है। ठीक है, और अभी इसके रेवेन्यू की बात करते हैं पिछले 30 दिनों में तो 1.26 मिलियन डॉलर के का रेवेन्यू है, तो उस पर पिछले 30 दिनों में 80% के आसपास ग्रोथ आई है। और यहाँ पे फ़ीस की भी ग्रोथ 64% के आसपास है पिछले 30 डेज़ में, 4.15 मिलियन डॉलर के आसपास फ़ीस जनरेट की है। सो रेवेन्यू वाइज काफ़ी अच्छा कर रहे हैं एल टू जो आर्बिट्रम हो गया, OP हो गया, ये रेवेन्यू वाइज काफ़ी अच्छा कर रहे हैं क्योंकि रेवेन्यू काफ़ी कम प्रोटोकॉल जनरेट करते हैं। जैसे एल टू का जो रेवेन्यू है वो एल वन से भी ज़्यादा है, सोलाना से भी ज़्यादा है, बी एन बी से भी ज़्यादा है, इथीरियम का रेवेन्यू सबसे ज़्यादा, ज़्यादा है, बट उसके बाद आर्बिट्रम ऑर्बिट का रेवेन्यू काफ़ी, उनकी साइज़ काफ़ी अच्छी है। सो लाइक एनुअल रेवेन्यू की बात करते हैं तो 15 मिलियन डॉलर के आसपास इनका रन रेट चल रहा है, तो 15 मिलियन डॉलर के आसपास ये एनुअली रेवेन्यू जनरेट कर पाएंगे। रेवेन्यू कैसे जनरेट कर रहे हैं अगर उसकी बात करते हैं तो एल टू का बिजनेस मॉडल ऐसा होता है। एल टू क्या करता है कि एल टू ट्रांजेक्शन जो होते हैं, जो भी एल टू नेटवर्क पे आप ट्रांजेक्शन कर रहे हो वहाँ पे आप कम प्राइस दे के ट्रांजेक्शन कर पा रहे हो, गैस फीस वहाँ पे कम लग रही है, राइट, इसलिए आप वहाँ पे ट्रांजेक्शन करते हो। जैसे आपको कोई डिफाई पे स्वैप करना है, इथेरियम पे करना है, उस पर कई बार पाँच डॉलर फीस लग जाती है, छः डॉलर लग जाती है। वही Optimism पे आप आवे यूज़ कर रहे हो, वही आपको point two dollar, point three dollar या पॉइंट फाइव डॉलर फीस पे करनी पड़ रही है, टेन एक्स का फ़र्क पड़ रहा है, इसलिए लोग एल टू यूज़ कर रहे हैं। सो यहाँ पे क्या होता है कि ये आपको पॉइंट फाइव डॉलर में ट्रांजेक्शन करने देते हैं और काफ़ी मल्टीपल ट्रांजेक्शन कर लेते हैं, और जब ट्रांजेक्शन्स का एक बैच बना लेते हैं, जैसे हज़ार ट्रांजेक्शन का बैच बना लिया, पाँच सौ ट्रांजेक्शन का बैच बना लिया और उसको एल वन में भेज देते हैं सेटल करने के लिए। एल वन में सेटल इसलिए करते हैं कि एल वन की सिक्योरिटी मिले, एल वन की सिक्योरिटी मिलेगी तब जाके उनका जो नेटवर्क का वैल्यू आगे बढ़ेगा, तब जाके वहाँ पे और डेप्स बनेगी। यहाँ पे सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए एल वन जो है सिक्योरिटी शेयर करता है और एल वन सिक्योरिटी शेयर करने के लिए फ़ीस उसको देनी पड़ती है, राइट। सो जो सिक्योरिटी के लिए जो फीस पे करते हैं तो वो फीस जो पे करते हैं वो ट्रांजेक्शन फीस पे पे करते हैं। तो जैसे 500 ट्रांजेक्शन का उन्होंने बैच बना दिया, एल वन में सेटल कर दिया, तो एल वन में सेटल करने की जो फीस होती है इथेरियम पे जो ट्रांजेक्शन की फीस होती है ये लोग पे करते हैं। पे कौन करता है? सिक्वेंसर पे करता है। सिक्वेंसर का काम होता है ये ट्रांजेक्शन का बैच बना के एल वन में सेटल करना। सिक्वेंसर जो होता है इनका खुद का सिक्वेंसर है OP का, मतलब सेंट्रलाइज सिक्वेंसर है, उनके लोग ही चलाते हैं और उससे जो भी रेवेन्यू जनरेट होता है वो खुद के पास ही रखते हैं। तो यहाँ पे होता ही है कि जैसे इथेरियम को उनको देना है एक रुपया, आपसे ये चार्ज करते हैं one point two rupees, like twenty percent, thirty percent, forty percent premium के हिसाब से चलता है। तो पर ट्रांजेक्शन अल्टीमेटली आप ये मान के चलो पंद्रह बीस परसेंट उनका रेवेन्यू होता है। तो जो कट लेते हैं, मतलब अल्टीमेटली ये प्रीमियम पे गेम चलता है, जो कमीशन कह सकते हो, प्रीमियम कह सकते हो, जो भी आपको लैंग्वेज यूज़ करनी है, जो भी ये ट्रांजेक्शन फीस के ऊपर आपको प्रीमियम चार्ज करते हैं, वहाँ पे उनका रेवेन्यू जनरेट होता है। तो इस टाइप से इकोनॉमिक्स काम करती है, कोई भी एल टू में, चाहे Optimism हो, आर्बिट्रम में हो। तो इस सिक्वेंसर वाला पार्ट भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, इकोनॉमिक्स भी आपको बता दिया ताकि आपको आइडिया लगे कि किस टाइप से यहाँ पे रेवेन्यू जनरेशन हो रहा है। अभी अपन आते हैं Tokenomics की। तो Tokenomics की जब बात करते हैं तो OP गवर्नेंस टोकन मैं आपको बता चुका हूँ, और इसकी 41% के आसपास जो सप्लाई है वो फाउंडर और इन्वेस्टर के पास है, और इसकी पूरी जो सप्लाई है 2027 तक अनलॉक हो जाएगी, जून 2027 तक पूरी सप्लाई अनलॉक हो जाएगी, तब तक उनका लंबा वेस्टिंग शेड्यूल चलेगा। और इनका जो एनुअल एमिशन रेट की बात करते हैं वो कुछ महीने पहले काफ़ी ज़्यादा थी, बीच में बड़ा अनलॉक हुआ था, आई थिंक दो महीने पहले हुआ था। उसके बाद जो इनको एनुअल सप्लाई जो आने वाली है वो ड्रॉप हो गई है, अभी 42% के आसपास आएगी इस साल सप्लाई। सो 42% के आसपास जो सप्लाई आएगी, जो एनुअल इन्फ्लेशन है वो भी काफ़ी हायर साइड पे, काफ़ी ज़्यादा हायर साइड पे। बट यहाँ पे ये है कि जो 42% से जो सप्लाई है हर साल रिड्यूस हो जाएगी और ओवर द फोर इयर्स ये सप्लाई 42% से 18% के आसपास चली जाएगी। और उसके बाद जब ये पूरा उसका जो मैक्स कैप रीच हो जाता है, पूरी सप्लाई मार्केट में आ जाती है, उसके बाद दो परसेंट सप्लाई हर साल बढ़ेगी 2027 के बाद। तो इस टाइप से उनका सप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन है। अभी अपन बात करते हैं OP Stack की। सो OP Stack का मैंने इनिशियली आपको बताया था कि OP Stack ऐसी ऐसा टेक एस डी है जिसको यूज़ करके आप कस्टम ब्लॉकचेन बना सकते हो। आपका जो भी कस्टम ब्लॉकचेन होगा वो एल टू होगा। सो OP Stack में काफ़ी कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शन मिलते हैं। जैसे अभी O P B N B की बात करते हैं तो O P B N B ने जो OP Stack यूज़ करके लॉन्च किया है तो उस पर जो ट्रांजेक्शन सेटल कर रहे हैं वो बाइनेंस पे कर रहे हैं, और वैसे ही मेंटल ने लॉन्च किया है तो वो ट्रांजेक्शन सेटल कर रहे हैं तो वो इथेरियम पे कर रहे हैं। तो आप डिसाइड कर सकते हो कि आप किस पे सेटल करना है, सेटलमेंट लेयर कौन सी यूज़ करनी है, कंसेंसस लेयर लेयर कौन सी यूज़ करनी है, डेटा कहाँ पे अवेलेबल करवाना है, डेटा कहाँ पे स्टोर करना है। सो मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं। मॉड्यूलर आर्किटेक्चर आप अपने हिसाब से डिजाइन कर सकते हो, ये उसकी खासियत है। तो OP Stack काफ़ी सही है, काफ़ी कंपनीज इसको ऑलरेडी यूज़ कर चुकी है। Base is one of the major example, major L two जो उस पर लॉन्च हुआ है, O P B N भी उस पर लॉन्च हुआ है, मेंटल उस पर लॉन्च हुआ है, मंता उस पर लॉन्च हो रहा है, अभी वर्ल्ड कॉइन ने भी एल टू यूज़ किया है OP का। तो OP इसके अलावा और भी पार्टनरशिप उन्होंने की है। अभी बात करते हैं इसके इकोसिस्टम की। तो अगर इकोसिस्टम की बात करते हैं, डिफाई इज़ काइंड ऑफ सबसे ज़्यादा डोमिनेंस डिफाई की है। डिफाई का इकोसिस्टम भी काफ़ी अच्छा है Optimism पे अभी तक।
और डिफाई में अगर टीवीएल की बात करते हैं तो seven seven three million dollar के आसपास है। और सबसे बड़ा प्रोटोकॉल जो है यहाँ पे वेलोड्रोम है। वेलोड्रोम एक काफ़ी अच्छा प्रोटोकॉल है। वेलोड्रोम एक डेक्स है और ये वी थ्री थ्री कॉन्सेप्ट पे काम करता है। सॉलिडली एक्सचेंज भी कह सकते हो, सॉलिडली का प्रिमिटिव ये यूज़ करते हैं। सो उस पर जो भी आप वेलोड्रोम के टोकन आप होल्ड कर रहे हो, उसमें आप टोकन अगर लॉक करते हो कुछ टाइम फ्रेम के लिए तो आपको इंसेंटिव मिलता है। इंसेंटिव में आपको हंड्रेड परसेंट जो ट्रेडिंग फीस ये जनरेट करते हैं वो पास ऑन करते हैं। इसके अलावा आप अगर वोटिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर रहे हो, ब्राइबिंग मार्केट प्लेस में पार्टिसिपेट कर रहे हो, तो उसमें भी इंसेंटिव मिलता है। सो, काफ़ी सही है। वेलोड्रम जो है वी ई थ्री थ्री डेक्स है और काफ़ी पॉपुलर डेक्स है, काफ़ी अच्छा प्रिमिटिव उन्होंने लॉन्च किया है और उसको ट्रैक्शन भी काफ़ी अच्छा मिला है। तो वेलोड्रम की एक्टिविटी भी काफ़ी आगे बढ़ सकती है, एक्सचेंज काफ़ी बड़ा हो सकता है फ्यूचर में और वो Optimism पे चल रहा है। Optimism का सबसे मेन प्रोजेक्ट वो है, ठीक है। तो ये इसका हो गया। इसके अलावा सिंथेटिक्स है, आवे है, बट सबसे मेन जो प्रोजेक्ट अभी है Optimism पे वो है वेलोड्रोम। अब इसके Recent Milestones की बात करते हैं तो Recent Milestones अगर बात करेंगे तो OP Stack का जो पार्टनरशिप है वो one of the recent major milestone है। इसके अलावा जून जून में 386 मिलियन टोकन जो है अनलॉक हुए थे, वो like one of the major unlock था। और इसके अलावा वर्ल्ड कॉइन ने रिसेंटली पार्टनरशिप की और बेडरॉक अपग्रेड भी आया था रिसेंटली, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा और उसकी जो फीस है वो कम हो गई और इसकी परफॉर्मेंस और ज़्यादा बढ़ बढ़ गई Optimism के एल टू की। और इसके बाद बात करते हैं Growth Drivers की कि क्या रीज़न की वजह से OP की प्राइस बढ़ सकती है। तो OP की प्राइस का जो ग्रोथ ड्राइवर काफ़ी सिंपल है वो है OP Stack. OP Stack ने रिसेंटली प्रपोजल डिस्कस किया, उसको बोलते हैं लॉ ऑफ चेन्स। वो प्रपोजल पास नहीं हुआ है, डिस्कशन में चल रहा है। प्रपोजल पास होने में अभी टाइम है, अभी वो इंटरनली डिस्कस कर रहे हैं। लॉ ऑफ चेन्स ये बोलता है कि जो भी चेन OP Stack यूज़ करके लॉन्च की गई है वो अगर चाहती है तो सुपर चेन इकोसिस्टम वो बना रहे हैं उसको ज्वाइन कर सकती है। सुपर चेन इकोसिस्टम आप ज्वाइन करोगे तो आपको तीन फ़ायदे होंगे। एक तो जो सबसे बेस्ट टेक है OP रोलअप की वो आपको मिलेगी, उसके नए अपग्रेड आपको मिलेंगे। इसके अलावा इथेरियम की सिक्योरिटी आपको मिलेगी, इसके अलावा शेयर्ड लिक्विडिटी मिलेगी। सुपर चेन की सारी चेन्स आपस में कनेक्टेड होगी, तो यहाँ पे क्रॉस चेन ट्रांजेक्शन वगैरह काफ़ी ईजी हो जाएगा। और इसके अलावा शेयर्ड गवर्नेंस का भी प्रपोजल आया है, तो उस केस पे क्या होगा कि जो भी प्रोजेक्ट सुपर चेन का इकोसिस्टम ज्वाइन करेंगे उनको OP की सप्लाई कहीं ना कहीं बाई करनी पड़ेगी और OP की गवर्नेंस में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो वहाँ पे गवर्नेंस की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और उस केस में जैसे बेस एग्जांपल के सुपर चेन ज्वाइन करता है तो उस केस पे जो OP होगा वो गवर्न करेगा बेस को। So OP could be OP could be the governance token for Base, right. So इस टाइप का फंडा हो सकता है। तो कई सारे एल टू जो हो गए वो खुद का गवर्नेंस टोकन लॉन्च नहीं करेंगे और OP का गवर्नेंस टोकन यूज़ कर सकते हैं। तब यूज़ कर सकते हैं जब ये जो प्रपोजल है वो पास हो। अभी ये प्रपोजल डिस्कशन में चल रहा है, अभी इसका पब्लिक स्नैपशॉट पे आया नहीं है, आएगा तब पता चलेगा कि इस पर क्या रेस्पॉन्स आता है, पास होता है कि नहीं होता है। अभी तक इंटरनली इसका डिस्कशन काफ़ी पॉजिटिव हुआ है और काफ़ी चांसेस है कि ये पास हो सकता है। सो, अभी अपन बात करते हैं कि इस पर Investment Risks क्या हो सकती है। सो OP का Investment Risks की अगर बात करें तो गवर्नेंस टोकन है तो यूटिलिटी थोड़ी सी लिमिटेड है, राइट। सो वो एक वन ऑफ द रिस्क हो सकती है उस केस में कि सुपर चेन पे ज़्यादा लोग अगर पार्टिसिपेट नहीं करते और ये लॉ ऑफ चेन्स अगर पास नहीं होता तो थोड़ा सा डाइसी हो सकता है। इसके अलावा ये OP Stack जो कर रहा है, जो ब्लॉकचेन टूल की उन्होंने बनाई है, वैसे और भी एल टू ने बनाई है, पॉलीगन के पास भी है, आर्बिट्रम के पास भी है, सबनेट भी है। तो कई सारे ये लाइक इससे वेरी कंजेस्टेड market, काफ़ी ज़्यादा कम्पिटिटिव market है एल टू का, और ये स्टेक सबके पास है। सो यहाँ पे किसको ज़्यादा लोग मिलेंगे, किसको ज़्यादा प्रोजेक्ट मिलेंगे, कितने प्रोजेक्ट किस स्टेक पे ज़्यादा लॉन्च हो गए, और स्टेक पे लॉन्च होना ही इनफ नहीं है। सो यहाँ पे गवर्नेंस का पार्टिसिपेशन भी बढ़ना काफ़ी ज़रूरी है। जो भी इकोसिस्टम में प्रोजेक्ट आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं उनको ऐसा मोटिवेशन फैक्टर होना चाहिए कि वो आपका टोकन बाई करे और गवर्नेंस का पार्ट बने। जब तक वो मोटिवेशन फैक्टर नहीं होगा तब तक वो रीज़न नहीं होगा, तब तक वो वैल्यू कैप्चर नहीं होगा, तब तक वो मिसिंग है वो चीज़। तो यहाँ पे जो लॉ ऑफ चेन है that is one of the probable value capture for OP. देखते ही पास होता है तो it could be very bullish in my opinion. उसके बाद देखते हैं किस टाइप की चीज़ें होती है। बट यहाँ पे ये चीज़ ध्यान में रखना ज़रूरी है कि OP में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो ये पता होना चाहिए कि ये खाली गवर्नेंस टोकन है और इसका वैल्यू तभी बढ़ेगा जब इसकी गवर्नेंस की डिमांड बढ़ेगी। और सेकंड जो है ये OP Stack की अगर बात करते हैं, OP Stack अभी काफ़ी अच्छा है, बट market में और भी कई सारे ब्लॉकचेन टूल किट है वो भी लॉन्च हो रहे हैं, ऑर्बिट भी काफ़ी जल्दी उसके भी अनाउंसमेंट वगैरह होने वाले हैं। तो ये कॉम्पिटिटिव market है। सो अभी OP Stack चल रहा है, जरूरी नहीं एक साल बाद OP Stack चले, कोई और भी चल सकता है, तो वो ध्यान रखना काफ़ी ज़रूरी है। और बाकी यहाँ पे जो सप्लाई इन्फ्लेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है, जैसे 42% ये साल सप्लाई बढ़ने वाली है, अब डिमांड उसके हिसाब से नहीं बढ़ी तो वो थोड़ा सा वैल्यूएशन नहीं बनेगा उसका। इसलिए it is very much important कि जिस तरीके से सप्लाई बढ़ रही है उससे ज़्यादा डिमांड बढ़े तब प्राइस उसको फॉलो करेगी। तो ये चीज़ भी ध्यान रखना काफ़ी ज़रूरी है। So that is all from my side. और बाकी this is not any kind of financial advice here, ये खाली रिसर्च के लिए इस वीडियो को देखो, समझो क्या काम करता है, कैसे काम करता है। बाकी इस थ्रेड को वापस पढ़ लो और OP के ऊपर एक रिपोर्ट भी ब-, मैं बनाऊंगा फ्यूचर में, उसको भी रिलीज़ करूँगा। और ट्विटर पे फॉलो करो क्योंकि यहाँ पे तो मैं कभी-कभी आके जब टाइम मिलेगा तो वीडियो बना लूँगा। बाकी मेनली मेरा कंटेंट आता है ट्विटर पे, ट्विटर पे अकाउंट बनाओ, वहाँ पे फॉलो करो, तो वहाँ पे आप अपडेट आपको मिलती रहेगी, थ्रेड पढ़ो, नॉलेज मिलता रहेगा, अल्फा मिलते रहेंगे और आगे बढ़ोगे। So that is all for my side. बाकी इस वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, चैनल को शेयर करो वीडियो को, और बाकी बेल आइकन पे क्लिक करो ताकि फ्यूचर में और भी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। मिलते हैं नए वीडियो में जल्दी। Thank you.